नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं पुराने से पुराने सफ़ेद बालों को हमेशा के लिए काले, लंबे और घने कर देने वाले प्रयोग के बारे में। कई सारे लोगों को बाल झड़ने की समस्या होती है तो कई सारे लोगों को सफ़ेद बालों की समस्या होती है, लेकिन चाह करके भी वो अपने बालों को काला और लंबा नहीं कर पाते हैं। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे नुस्खे इस्तेमाल करके आप अपने पुराने से पुराने सफ़ेद बालों को भी काला कर पाएंगे और अपने झड़ते हुए बालों का झड़ना रोक करके अपने बालों को लंबा कर पाएंगे। आज हम आपको जिस नुस्खे के बारे में बताने जा रहे हैं ये एक ayurvedic नुस्खा है। इस नुस्खे से आपके बाल लंबे और काले हो जाएंगे और इस नुस्खे का कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है। तो आप इस नुस्खे को बिना किसी टेंशन के इस्तेमाल कर सकते हैं। नुस्खा बनाने के लिए आवश्यक सामग्री नोट कर लीजिए। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सिर्फ दो सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी और उन दो सामग्री का नाम है आंवला और दही। जी हाँ, आंवला हमारे बालों को जड़ों से काला बनाने के लिए मदद करता है और दही में ऐसे कई सारे गुण होते हैं जो हमारे बालों को झड़ने से रोकते हैं। नुस्खा बनाने का तरीका जान लीजिए। इस नुस्खे को बनाने का तरीका भी बहुत आसान है। बस एक कढ़ाई में एक लीटर पानी लीजिए और उस पानी में 50 ग्राम को रात भर के लिए छोड़ दीजिए और फिर सुबह उठ करके उस कढ़ाई में रखे हुए आंवले के पानी को धीमी आंच पर पकने के लिए रख दीजिए और तब तक के लिए पकने के लिए छोड़ दीजिए जब तक कि कढ़ाई का पानी आधा न हो जाए। और जब कढ़ाई का पानी आधा हो जाए तब उसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए। ठंडा करने के बाद उस पानी को किसी बाउल में निकाल लीजिए और उसमें 250 ग्राम दही डाल करके दोनों को अच्छे से मिलाकर एक पेस्ट बना लीजिए। पेस्ट बनाने के बाद इस पेस्ट को किसी ब्रश या अपने हाथों की मदद से अपने पूरे बालों में और बाल की जड़ों में अच्छे से लगाइए और लगाने के बाद एक घंटे के लिए लगा रहने दीजिए। एक घंटे के बाद अपने बालों को किसी अच्छे हर्बल शैम्पू से धो लीजिए। इस नुस्खे को इस्तेमाल करने से आपको पहली बार से ही फ़र्क महसूस होने लगेगा। इस नुस्खे को इस्तेमाल करने से आपके बाल काले और लंबे हो जाएंगे। इस नुस्खे को आप हफ्ते में दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। बुढ़ापे में भी जवानी जैसे काले, लंबे और घने बालों के लिए हैरान कर देने वाले घरेलू उपाय आप जान रहे हैं। बालों का झड़ना आम समस्या हो गई है, नतीजा बाल पतले होने लगे हैं। कई बार तो समस्या गंजेपन तक की पहुंच जाती है। यूं तो बाजार में कई ऐसे प्रोडक्ट उपलब्ध हैं जो बालों को इंस्टेंट वॉल्यूम देते हैं, लेकिन इन प्रोडक्ट का भी बालों पर नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि स्कैल्प पर इन प्रोडक्ट को सोख लेती है, जिससे बाल धीरे धीरे पतले होने लगते हैं। अब बाल गिरने के कारणों को जानते हैं। देश में 60 फीसदी महिलाएं पतले बालों या बाल झड़ने की समस्या से परेशान हैं। इसके कई कारण हो सकते हैं। विटामिन डिफिशियंसी या जेनेटिक ऐसी ही कुछ वजहें हैं। इसके अलावा बाल गिरने या पतले होने के कुछ और कारण भी हो सकते हैं। बाल घने करने के आइए आसान उपायों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले कैस्टर ऑयल। जी हाँ, पुराने समय से ही कैस्टर ऑयल बालों की समस्या के लिए प्रयोग किया जाता रहा है। कैस्टर ऑयल में एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं। साथ ही इस तेल में omega three fatty acid, ricinoleic acid और विटामिन ई तथा अन्य प्रोटीन और मिनरल्स भी प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, जो बालों को घना बनाते हैं। कैसे लगाएं? बालों की लंबाई के हिसाब से तेल लेकर के रुई के फाहे से बालों के जड़ों में लगाएं। यह तेल थोड़ा गाढ़ा होता है, इसीलिए यदि लगाने में दिक्कत आए तो इसमें कुछ मात्रा में नारियल ऑयल आप मिला सकते हैं। इसके अलावा प्याज का रस। प्याज का रस हेयर फॉलिक से इन्फ्लेमेशन को घटाता है, जो बालों को घना और लंबा करने के लिए ज़रूरी है। इसके प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट गुण डैमेज स्कैल्प को रिपेयर करते हैं। कैसे लगाएं? प्याज को मिक्सी में पीस करके मलमल के कपड़े से जूस अलग करें, तेल की तरह बालों में इसे लगाएं, काफ़ी लाभ होगा। इसके अलावा जिनसेंग कैप्सूल, इसके इस्तेमाल से स्कैल्प और फॉलिक में ब्लड फ्लो होता है, जो नई कोशिकाओं को जन्म देता है और बालों को घना करता है। कैसे लगाएं, आइए जान लेते हैं। एक कटोरी में कैप्सूल का पाउडर निकालें और जो भी तेल आप इस्तेमाल करते हैं उसमें मिला करके बालों की जड़ों में लगाएं, लाभ होगा। स्कैल्प की मसाज करें। जी हाँ, स्कैल्प की मसाज बेहद ज़रूरी है। तेल से नहीं बल्कि केवल फिंगर टिप्स भी जादू कर सकती है। कैसे करें? दिन भर में कम से कम दो बार अपनी फिंगर टिप्स के स्कैल्प को धीरे धीरे मसाज करें। इसके अलावा एसेंशियल ऑयल का प्रयोग करें। एसेंशियल ऑयल में भी फैटी एसिड प्रचुर मात्रा में मिलते हैं, साथ ही इसमें विटामिन ई भी होता है। लेवेंडर, रोजमेरी इत्यादि कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप। अब कैसे लगाएं इसको? एसेंशियल ऑयल की कुछ बूंदें नॉर्मल हेयर ऑयल में मिला करके स्कैल्प की मसाज करनी है आपको। इससे आपको काफ़ी लाभ होगा। पुराने से पुराने सफ़ेद बाल भी हमेशा के लिए काले हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए सफ़ेद बालों को काला करने के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।